Hello everyone, welcome to genique JE AE Study. तो लास्ट टाइम हम लोगों ने बात किया था कि भाई कंटूर का इंटरपोलेशन कैसे करते हैं, इंटरपोलेशन कंटूरिंग में कैसे कितना इंपॉर्टेंस रखता है, वो सारी चीजें आपने देखी और इंटरपोलेशन के मेथड्स भी बताए थे। लास्ट मेथड हम लोग का चल रहा था ग्राफिकल मेथड, उसमें से एक मेथड मैंने आपको बता दिया था, दूसरा मुझे बताना था। तो चलिए हम लोग कंटिन्यू करते हैं, बट कंटिन्यू करने से पहले बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, सेशन को शेयर कर दीजिए, फटाफट फैला दीजिए, छा जाए हर जगह, और बेल आइकन को जरूर प्रेस करिएगा, टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिए जिससे आपको बेनिफिट मिलेगा। ठीक है, तो चलिए इतना कर दिए, फिर स्टार्ट करते हैं हम लोग interpolation, interpolation by graphical method. ठीक है, इंटरपोलेशन का हम लोग कौन सा मेथड करने जा रहे हैं, graphical method, interpolation by graphical method. अभी इसमें से एक बता दिया था मैंने ग्राफिकल मेथड में, और दूसरा आपको जो है अभी यहां समझना है। ठीक है, ग्राफिकल मेथड। तो ग्राफिकल मेथड में अगर बात करें डियर, तो वेरी सिंपल वही काम करना है कि <clears throat> जैसे एक आपको लाइन ले लेनी है, ठीक है, एक आपको लाइन ले लेनी है, जैसे मैं यहाँ पर ले रहा हूँ, एक एक पोल, एक एक्सिस ले लेना है, वर्टिकल एक्सिस, ठीक इस तरह से। ठीक है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। और इसका जो मिड पॉइंट है, मान लीजिए 200 मान वाली समोच्च रेखा हमें ज्ञात करनी है, 202 मान वाली समोच्च रेखा हमें ज्ञात करनी है, तो अब और उसके जो प्रबिंदु तल है, मतलब जो स्पॉट लेवल्स हैं, वो मान लीजिए दो सौ एक दशमलव दो जीरो और दो सौ दो दशमलव आठ जीरो पे जा रहे हैं, ए और बी। ठीक है, और हम मानते हैं सारी रेंजेस जो है 200 से लेकर के 204 के रेंज में है ये। तो इसका जो मिड वाला लाइन होगा, ये 202 जो दर्शा है उसको हम मिड पॉइंट को, और यहाँ पर हम एक पोल ले लेंगे ना, एक ओ पॉइंट पोल ले लेंगे और इससे इसको ज्वाइन कर देंगे डियर। ठीक है, नीचे वाली लाइन को हम 200 मान और ऊपर वाली लाइन को 204 मान की रेखा मानेंगे कंटूर की। और इसी तरह से यहाँ पर ये 201 मान की रेखा हो गई और ये 203 मान की रेखा हो गई। अभी बस क्या करना है, इनको ज्वाइन ही करना है, फटाफट ज्वाइन कर दिया इस तरह से। ठीक है, और ये हमारा पोल हो जाएगा डियर, क्या हो जाएगा, पोल हो जाएगा। ठीक है, अब देखिए क्या है कि जो हमारे आ, एक एक कंटूर इंटरवल एक एक दिख रहा होगा आपको, एक मीटर का कंटूर इंटरवल डिफरेंस आपको नजर आ रहा होगा यहाँ पर। एक मीटर को हम लोग वही पांच से दस भाग में, तो पांच भाग मैं ले रहा हूँ यहाँ पर, आप दस तक भी लिया जा सकता है, पांच भाग में डिवाइड कर देते हैं। ठीक है, तो इसके पांच जो है भाग बनाएंगे, 202, एक भाग इसका 20 सेंटीमीटर रिप्रेजेंट करेगा, दो सौ दशमलव दो जीरो, दो सौ दो दशमलव चार ज़ीरो छः ज़ीरो और ये आठ ज़ीरो, ठीक है। दो सौ दो दशमलव दो सौ दशमलव दो ज़ीरो, दो सौ दशमलव चार ज़ीरो, ठीक है, दो सौ दशमलव छः ज़ीरो और ये आपका हो गया इसके बाद दो सौ दशमलव आठ ज़ीरो, ठीक है। अब इनको हम लोग क्या कर देंगे, ज्वाइन कर देंगे। ये देख रहे हैं, इस तरह से ज्वाइन कर देंगे, इस तरह से। अब यही काम हमें और सबके लिए भी यही काम करना है। ये दो सौ दो एक है, दो सौ एक दशमलव दो ज़ीरो, दो सौ एक दशमलव चार ज़ीरो, दो सौ एक दशमलव छः ज़ीरो, दो सौ एक दशमलव आठ ज़ीरो, ठीक है, दो सौ एक दशमलव दो ज़ीरो, दो सौ एक दशमलव चार ज़ीरो, दो सौ एक दशमलव छः ज़ीरो एंड दो सौ एक दशमलव आठ ज़ीरो, लास्ट में दो सौ दो, ठीक है ना। इनको भी वही काम करिए, ज्वाइन कर दीजिए फटाफट। ये देखिए ज्वाइन कर दे रहा हूं मैं, ठीक है, इस तरह से ज्वाइन करा दे रहे हैं। अभी इनको भी हम लोग ज्वाइन करा देते हैं, ठीक है। तो अभी ये दो सौ दो दशमलव दो जीरो डियर, ये दो सौ दो दशमलव चार ज़ीरो, ये दो सौ दो दशमलव छः ज़ीरो और ये दो सौ दो दशमलव आठ ज़ीरो, ठीक है, एक दो तीन चार। अभी इनको भी हम डिवाइड कर देते हैं, दो सौ तीन दशमलव दो ज़ीरो, दो सौ तीन दशमलव चार ज़ीरो, दो सौ तीन दशमलव छः ज़ीरो एंड दो सौ तीन दशमलव डियर, ठीक है, आठ ज़ीरो। इतना क्लियर है? वही काम इसमें भी कर दिया, फटाफट ज्वाइन कर लीजिए सबको। ये ज्वाइन कर दिया, ठीक है। अब ज्वाइन करने के बाद क्या करना है हम लोगों को कि हम्म ज्वाइन हो गए। अभी आपका दूसरे मेथड वाला ग्राफ तैयार हो गया। पहले वाले में क्या था कि स्ट्रेट स्ट्रेट था, इसमें क्या एक सेंटर एक पोल लिया ले, ले लिया गया, वहीं से रेडियली लाइन जो है ड्रॉ कर दिया गया, ठीक है, रेडियली। अब जैसे कि मान लीजिए कि भाई हमारा जो पॉइंट था, ठीक है, चलो इस पॉइंट को मैं ले लेता हूं। मान लेते हैं कि भाई हमारा जो पॉइंट था, हमारा जो स्पॉट लेवल है, जो हमारा प्रबिंदु तल है ए और बी, वो एक वो ए की वैल्यू मान लेते हैं भाई, ए हमारा है दो सौ एक दशमलव दो जीरो पर और बी है दो सौ दो दशमलव आठ जीरो पर, ठीक है। तो 202 मान वाली रेखा ए और बी के बीच में आएगी। ए देखिए कितना दो सौ एक दशमलव दो जीरो पर दिया, तो दो सौ एक दशमलव दो जीरो वाली पॉइंट जो है डियर यहाँ पर दो सौ एक दशमलव दो जीरो ना ये, ठीक है। अब इसको हम इस तरह से सेट, सेट करेंगे, इस पर लाएंगे जो दो हमारे पॉइंट्स हैं कि दो सौ एक दशमलव दो जीरो वाली रेखा ए पर लाई करने लगे। जैसे देख रहे हैं ये यहाँ पर ए पर, ठीक है, ये मैं इसको यहाँ पर ए बना दे रहा हूं, ठीक है, ये ए पॉइंट हो गया, ए पर ये लाई करने लगे, समझ रहे हैं, ए पर ये लाई करने लगे, इस तरह से आपने इसको सेट करना है। अब दूसरा पॉइंट जो हमारा बी है 202.80, उसको क्या करना है हमें कि 202.80, अब ए तो लाई करने लगा, इस पर लाई करने लगा, हो सकता है भाई कि बी पर से पास ना हो रहा हो, बी पर से पास ना हो रहा हो, तो हमें इसको इस तरह से इस पे एडजस्ट करना है, इसको भी इस तरह से एडजस्ट करना है, जैसे भी आपको बेटर लगे, कोई दिक्कत नहीं, जैसे भी आपको सुविधा हो, इस तरह से एडजस्ट करिए कि दो सौ एक दशमलव दो जीरो वाली रेखा ए से पास हो और बी वाली रेखा और दो सौ दशमलव आठ जीरो वाली रेखा मान वाली रेखा बी से पास हो, मतलब दो सौ दशमलव आठ जीरो यहाँ पे कहीं हुआ ना, ये ए बी, ठीक। अब ए से बी को ज्वाइन कर लिया हमने, ठीक है। इनसे जब पास होने लगेगा डियर, इनसे जब पास होने लगेगा तब ये आपका सेट बैठ जाएगा, और जब ये सेट बैठ जाएगा डियर तब ये आपका सही हो जाएगा, तब इनकी तब 202 मान वाली रेखा जिस पॉइंट पर इस लाइन को कट करेगी वो पॉइंट आपका 202 मान की रेखा को रिप्रेजेंट करेगा, ठीक है। तो ये एक, एक मेथड था, और इसके पहले भी मैंने एक मेथड आपको एक्सप्लेन किया था। दोनों में से जो मेथड आपको बेस्ट लगता है, जिससे आपको सुविधा पड़ती है, आप अप्लाई कर सकते हो, यूज कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। अब आप लोग आगे बढ़ते हैं डियर। अब ये चीजें तो आपने सीख ली कि भाई इंटरपोलेशन कैसे करते हैं, है ना। इंटरपोलेशन के बाद अब हम लोग डिस्कस करेंगे कि जो है कंटूर्स लाइंस ड्रॉ करने में क्या-क्या चीजें हम लोग को ध्यान में रखना रहता है, और कंटूर लाइन से हम और चीज और भी हम क्या-क्या ऑपरेशंस कर सकते हैं, ठीक है। तो उन सभी पर डिस्कस करते हैं डियर। सो लेट्स स्टार्ट जो है और क्या-क्या चीजें कंटूर लाइन से हम कर सकते हैं, ठीक है। देखिए कंटूर लाइन से और क्या-क्या चीजें कर सकते हैं कि कंटूर लाइन में जो है, जो हमारा पहले का, ठीक है, जो कंटूर लाइन है कभी भी फुल लाइन से ड्रॉ कर सकते हैं आप, या फिर डॉटेड लाइन से ना, फुल लाइन से या फिर डॉटेड लाइन से रिप्रेजेंट कर सकते हैं। और कभी भी जो है आप प्रयास करिए कि पेंसिल से ड्रॉ करिए, फिर पेंसिल जब वो कंफर्म हो जाए तो उनको कलर से पेंट भी कर सकते हैं। स्टेशन पैक जो लगाते हैं उन पर आप उनकी कंटूर के मान लिख सकते हैं, ठीक है, उनको मेंशन कर सकते हैं, ठीक है, ये चीजें कर सकते हैं। और इसके बाद जो है दो पॉइंट्स को मिलाने वाले, दो पॉइंट्स को मिलाने के लिए फ्रेंच कर्व का इस्तेमाल किया था। फ्रेंच कर्व क्या होता है भाई? फ्रेंच कर्व, फ्रेंच कर्व ना, फ्रेंच कर्व डियर। अब ये फ्रेंच कर्व कुछ इस तरह का होता है, ये इस तरह का, ये इस तरह का, ये फ्रेंच कर्व क्वेश्चन मार्क जैसे शेप में होता है ना, इस तरह से ये फ्रेंच कर्व होता है, इसी को फ्रेंच कर्व बोलते हैं। ये जो कर्व आप देख रहे हैं इसी को फ्रेंच कर्व बोलते हैं। क्या बोलते हैं? French curve, French कर्व डियर, ठीक है, फ्रेंच कर्व बोलते हैं। तो ये चीजें थी। और फ्रेंच कर्व है, पॉइंट्स जो है बहुत आपको ध्यान से रिप्रेजेंट करने हैं, ये सारी चीजें थी। अब देखिए, अब हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि जो हमारे surveying, मतलब इसमें कंटूरिंग में अब हम को, कोई surveying ALIGNMENT कैसे करते हैं, किसी रेलवे लाइन का, नहर का, कैनल का, या जो है और किसी लॉन्ग स्ट्रिप एरिया का, अगर हमें उसका लॉन्गिट्यूडनल स्लोप का ट्रैक ALIGNMENT करना है, कैनल ALIGNMENT करना है with the help of contour map, तो कैसे करते हैं, ठीक है, उन पर चलिए डिस्कस करता है, ठीक है, उन पर डिस्कस करते हैं हम लोग। जैसे कि मान लीजिए ये <clears throat> डिफरेंट डिफरेंट मान की कंटूर लाइन है आप देख रहे हैं यहाँ पर, ठीक है, ये डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज की कंटूर लाइन है आप देख रहे हैं, ठीक, ये डिफरेंट डिफरेंट लाइंस की कंटूर्स आप देख रहे हैं। अब इनमें क्या है कि एक वैल्यू आपको नजर आएगी जो है, एक वैल्यू आपको जो है मान लेते हैं इसको ये हंड्रेड है या नाइन्टी नाइन, जो भी मान लेते हैं, ठीक है, नाइन्टी नाइन या इधर से ninety nine, hundred, one hundred one, one hundred to, जो भी आपको बेटर लगे, ठीक है। अब यहाँ पर ए पॉइंट हमने लिया, यहाँ पर एक पॉइंट ए लिया दिया, क्या लिया, ए लिया। अब हमें इसका जो कंटूर इंटरवल है डियर, इसमें आप देख रहे हैं दस दस, हमें दस दस का लेना पड़ेगा, ठीक है, तो दस का ले लेते हैं हम टॉपिक को समझने के लिए, ठीक है। ये जो है मान लेते हैं भाई ये <clears throat> अभी इसको जो है ये, ठीक है, अभी ये हो गया और ये हो गया, ठीक है। अब दस दस के डिफरेंस में भाई ले लेते हैं हम लोग, ठीक है। तो ये चलो मान लेते हैं सत्तर, अस्सी, नब्बे, सौ, सौ में लगा धागा, चोर निकल के भागा, एक सौ दस, ठीक है, एक सौ दस हो गया। अब क्या करना है हमें कि अब इसका जो कंटूर इंटरवल आप देख रहे हैं, इंटरवल कितना है डियर, यहाँ पर इंटरवल जो आप देख रहे हैं वो है टेन मीटर का, और इसमें जो लॉन्गिट्यूडनल स्लोप प्रोवाइड किया गया है वो हम मान रहे हैं कि वन इन थर्टी का यूज किया गया है, यानी तीस मीटर में एक मीटर का लॉन्गिट्यूडनल स्लोप, ठीक है। एक मीटर वर्टिकल में भाई इसका मतलब तो ये हो ना कि यार कि एक मीटर वर्टिकल में तीस मीटर हॉरिजेंटल, इसका मतलब सीधा सीधा ये समझ जाइए तीस मीटर और ये एक मीटर। तो अब ध्यान दीजिए, अब ये वर्टिकल दस मीटर है डियर, इनके बीच में डिफरेंस वर्टिकल दस मीटर है, तो जाहिर सी बात है कि एक मीटर में तीस मीटर है तो दस मीटर में दस गुणे तीस हो जाएगा, यानी कि जो हम इसका ALIGNMENT करें, इसका जो हम लेंथ लेंगे वो तीन सौ मीटर का लेंगे ना, तीन सौ मीटर का लेंगे, अब हम क्या करेंगे डियर कि ए को सेंटर लेकर के ना, ए को सेंटर लेकर के और 300 मीटर त्रिज्या का, कितने का? 300 मीटर त्रिज्या का, 300 मीटर त्रिज्या का एक चाप लगाएँगे, एक आर्क लगाएँगे, जो इस अगले मान की कंटूर को, मतलब जो ये क्या नाम है 80 मान की कंटूर आप देख रहे हैं, इस भाई कोई भी आर्क किसी रेखा को दो बिंदुओं पर काटता है, देख रहे हैं दो बिंदु पर काट रहा है, एक पॉइंट ये और दूसरा पॉइंट ये, ये डिस्टेंस 300 मीटर होगी डियर, 300 मीटर का रेडियस लेना, आर्क लेना है, arc of 300, arc of 300 metre, कितना? आर्क ऑफ 300 मीटर लेकर के ये आर्क ड्रॉ करना है। अब ये बी हो गया तो ये बी डैश हो जाएगा, ठीक है डियर, ये बी हो गया तो ये बी डैश हो जाएगा। इसके बाद अब बी को सेंटर लेकर के फिर एक आर्क जो हमें 300 मीटर का ड्रॉ करना है, और ये बी आर जो क्या करेगा, इसको दो पॉइंट पे कट करेगा, ये मान लिया एक और ये, इसको मान लेते हैं सी और इसको मान लेते हैं सी डैश, ठीक है। 300 मीटर का ये भी आर्क ड्रॉ करेंगे, इसी क्रम को आगे बढ़ाते जाएँगे, फिर सी को सेंटर लेके फिर 300 मीटर का एक आर्क ड्रॉ करेंगे, एक ये हो गया और एक ये हो गया, ये भाई डी हो गया, ये डी डैश हो गया। उसके बाद फिर एक आर्क ड्रॉ करेंगे, ये दोनों आर्क एक दूसरे को यहाँ पर काटेंगे, ठीक है, 300 मीटर का। तो ये मान लीजिए हो गया ई पॉइंट भाई, ठीक है, ई या ई डैश, ठीक है। तो अब इस तरह से आपको दो ALIGNMENT मिल रहे हैं डियर, एक ALIGNMENT ये मिल रहा है, सॉरी एक ALIGNMENT आपको यहाँ पे मिल रहा है ये, और दूसरा ALIGNMENT आपको इस तरह से मिल रहा है। दो ALIGNMENT मिल रहा है हम लोगों को, है ना। अब दोनों में से जो ALIGNMENT बेट, बेट, बेटर बेस्ट हो आपकी कंडीशन के हिसाब से, उसको आप अडॉप्ट कर लीजिए। अब इसी पथ, इसी पथ से ALIGNMENT होता है तो लॉन्गिट्यूडनल स्लोप का जो ALIGNMENT होता है, ट्रैक ALIGNMENT होता है, वो हम आगे बढ़ाते चलते हैं। अब इसका हमें ALIGNMENT लाइन सेंटर लाइन मिलती चली जा रही है लेंथ, अब इसी के रिस्पेक्ट में हम आगे वर्क करते चले जाएँगे, ठीक है। तो ये चीजें हैं डियर। अब इसके बाद ये जो आप देख रहे हैं फर्स्ट ट्रैक द ALIGNMENT, उसके बाद जो नेक्स्ट है, नेक्स्ट मेथड जो है डियर जिसकी हम बात कर रहे हैं, वो मेथड क्या है कि अब हमें किसी रिजर्वायर का कैपेसिटी डिटरमाइन करना है, किसी रिजर्वायर का कैपेसिटी डिटरमाइन करना है, तो हम कैसे डिटरमाइन करेंगे? देखिए, to determine the capacity of a reservoir, ठीक है, to determine, to determine the capacity of a reservoir, to determine the capacity, to determine the capacity of a reservoir, ठीक है, किसी रिजर्वायर की कैपेसिटी कैसे डिटरमाइन करना, ये सारी चीजें हम सीखेंगे। बहुत कंटूर मैप की मदद से बहुत आसानी से हम किसी रिजर्वायर की कैपेसिटी डिटरमाइन कर सकते हैं। देखिए कैसे, ये कोई डैम वगैरह हो गया अगर, ठीक है, ये इसका कंटूर मैप दे रखा है अगर, ठीक है, ये इसका मैप अगर दे रखा है, ठीक है, और कंटूर से घिरे हुए क्षेत्र का एरिया मान लेते हैं एरिया इसका A1 है, ये A2 है, ये A3 है, ये A4 and so on, ये AN है, ठीक है, इस तरह से बढ़ते गए। ये डैम हो गया आपका, ठीक है, ये कंटूर लाइंस हो गई। अब इसका मान लेते हैं भाई ये <clears throat> जो है 99 मान का है, ये 100 वैल्यू का है, ये 101 है, 102 है, 103 है, ठीक है। तो अब इसकी मदद से, इस कंटूर मैप की मदद से हम जो है कैपेसिटी, एरिया नहीं, क्या, हाँ वही कैपेसिटी, कैपेसिटी बहुत इजीली मेजर कर सकते हैं। देखिए कैसे मेजर कर सकते हैं डियर, क्या करते हैं कि <clears throat> जो बस आपको इस चीज को ध्यान देना है कि जो मतलब देख रहे हैं ना, जो कंटूर इंटरवल वो मिनिमम रखिए, जैसे अनइवन सरफेस, उबड़ खाबड़ जो भी सरफेस हो, हर चीजें काउंट में आ जाए, ठीक है। तो अब तो कंटूर इंटरवल कोशिश करिए मिनिमम रखिए, कम से कम जितना आप रख सकते हैं, ठीक है, उसको इस चीज को करना है। और दूसरी बात, कैपेसिटी वही उसी कंटूर लेवल तक हम लोग डिटरमाइन करते हैं जिस कंटूर लेवल तक पानी भरा होता है, जिस कंटूर लेवल तक पानी फिल होता है। अगर नहीं फिल है तब जो है नहीं भरते हैं, मतलब वहां तक जहां तक फिल है वहीं तक हम लोग कैपेसिटी डिटरमाइन करते हैं डियर, ठीक है। तो अब देखिए आगे क्या करते हैं कि इसके जो कंटूर इंटरवल है उसको तो एच मान लेंगे, कंटूर इंटरवल को डियर, कंटूर इंटरवल को अपन लोग एच मान लेते हैं, contour interval is equal to H, ठीक है। और जो इनके एरियाज है औसत क्षेत्रफल से वन कंटूर, अगर दो कंटूर है तो औसत क्षेत्रफल लेंगे A one plus A two by two into H से मल्टीप्लाई करके आपको वॉल्यूम उसका कैपेसिटी डिटरमाइन हो जाएगा। लेकिन अगर मान लीजिए बहुत सारे हैं तब उस केस में दो फार्मूले हैं यहाँ पर, ठीक है। पहला है जिसे हम लोग बोलते हैं ट्रेपोजॉइडल फार्मूला, क्या बोलते हैं डियर, ट्रेपोजॉइडल फार्मूला, ठीक है। ट्रेपोजॉइडल फार्मूला में क्या होगा डियर कि मान लीजिए A one A two and so on N contour lines है, तो इसका जो वॉल्यूम कैपेसिटी होगा डियर वो V equal to H into, ठीक है, A one plus A N by two, A one plus A N by two plus A two plus A three plus and so on A N minus one, ठीक। इसको अपन लोग क्या बोलते हैं डियर, ट्रेपोजॉइडल फार्मूला, ठीक। दूसरा जिसकी मैं बात कर रहा हूं जिसको बोलते हैं prismoidal formula, prismoidal formula, prismoidal formula, prismoidal formula हम क्या करते हैं बता रहे हैं आपको। प्रिज्मॉइडल फार्मूला में V equal to H by three ले लिया जाता है यहाँ पर, ठीक है, एच बाई थ्री ले लिया जाता है। और उसके बाद A one plus four A two plus A four, ठीक है, एंड सो ऑन, मतलब ऑड नंबर इवन नंबर का sum plus two A three plus A five plus and so on, odd number का टर्म, ठीक है, ए वन प्लस, ठीक है, इस तरह से आप ऐड करते जाते हैं और प्लस ए एन कर देते हैं, ठीक है, प्लस ए एन। तो ये आपका फॉर्मूला कहलाता है प्रिज्मॉइडल फॉर्मूला डियर। क्या कहलाता है? प्रिज्मॉइडल फॉर्मूला कहलाता है। और यहाँ पर एन जो आप देख रहे हो, where n is the odd number, जब ये नंबर ऑड नंबर में होता है, ठीक है, एन इज ऑड नंबर, ये चीजें हैं डियर। इतना चीजें अगर हो रही हैं तब जो है आप इसको जो है अप्लाई करेंगे अब और विषम संख्या के लिए, ठीक है। तो इसके आज के लिए इतना ही, और प्रैक्टिस जरूर करते लिए, और इसके बाद हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। नेक्स्ट लेक्चर में आपका ये, आ, कंटूर कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद हम लोग नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे। Okay, thank you everyone, thank you so much.